अब दोस्तो आई टीए हरियाना एडमिशन फोर्म भरे जा चुके हैं स्टूडेंट आई टीए की फर्स्ट मेरिट लिस्ट का इंतजार कर रहे थे तो दोस्तो अब वह इंतजार खतम हुआ सबी स्टूडेंट साथियों के लिए खुसकबरी है आई टीए हरियाना दौरा फर्स्ट मेरिट लिस्ट वो जारी कर दीगी है फर्स्ट मेरिट लिस्ट में अपना नाम कैसे चेक करेंगे वो भी अपने मुबाइल से वो आज की वीडियों हम जानने वाले हैं तो दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले आप से एक रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल पर नहीं है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि ITI से जोड़ी जो भी अपडेट हो आपको मिलती रही है, चले वीडियो हुआ है, यहां पर थ्री लाइन पहीं हमें क्लीक करने के बाद हमारा जो मुबायल हमारा बड़ा-बड़ा दिखने लग जाएगा, तो यहां पर डेस्किटोप साइट का ओप्security हो यहां पर शो जाएगा डेस्किटोप साइट ठीक है तो इस वाले मोड को हमें open कर तो यहाँ पर जो हमारे डेश्टोव है थोड़ा डेश्टोप यह एंग कंप्यूटर डेश्टोप की तरह ही हमारा फोन में दिखने लग जाएगा अब हमें यहाँ पर क्या करना है सबसे पहले यहाँ पर रिजिस्ट्रेशन आईडे टाइप करेंगे उसके बाद नेम उफ क फिल कर दी है फिल करने के बाद यहाँ पर वाले उप्शन पर क्लिक कर लेना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए कैंडेट का नेम यहाँ पर रिजिस्ट्रेशन नंबर और यहाँ पर कैंडेट का नेम और उसके बाद फादर नेम यहाँ पर शो हो जाएगा उसके ब फर्स्ट था सेटेंड था वह यहां पर शो हो जाएगा उसके बाद यहां पर नीचे देखी फर्स्ट राउंड मेरिट लिष्ट पे युवर फी ओनलाइन सताई अगस्त दो हजार बाईस ठीक है यानिके जो इस ट्रेड में हमारा नंबर पढ़ा है तो यहां पर क्या करना है जो हमारी एडमीशन फीस है फर्स्ट मेरिट लिष्ट में जो नंबर पढ़ गया ट्रेड मे फीस है हम 27 अगस्त तका वो पे कर सकते है उसके बाद लिखाव है इन स्टूडेंट लोगिन सेक्षन यानिके जो फी पे कहां से करनी है स्टूडेंट लोगिन से करनी है अगर फी आप पे करना चाहते है तो मुझे कमेंट करके बताएं दोस्तों उस पर भी एक वीडियो ब बता दूँ है उसके बाद लिखाव है you can choose only one trade यानि कि आपको केवल एक ही trade है वो चुननी है उसके बाद लिखाव है in case your name comes in multiple trade अगर आपका एक से ज्यादा trade में number आता है तो आपको केवल एक trade का चुनाव करना है तो इस परकार से दोस्तों आप अपना merit list में name है वो चेक क कर ले क्योंकि इसी परकार की update में आप तक लेकर आता रहता हूं वीडियो को आन तक देखने के लिए धन्यवाद जैहिन दोस्तों मिलते हैं next वीडियो में